हेलो फ्रेंड, तो चलिए आज बनाते हैं छोले और भटूरे। सभी चाहते हैं कि जैसे मार्केट में भटूरे मिलते हैं फूले फूले, वैसे घर में बने। तो आज मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगा जिससे आपके भटूरे एकदम मस्त फूले फूले बनेंगे और छोले भी बनाएंगे इसी वीडियो में, और साथ में आपको मैं चावल बनाने की विधि बताऊंगा कैसे बनाना है। तो चलिए शुरू करते हैं छोले और भटूरे और चावल बनाना। सबसे पहले आपको जो छोले होते हैं उनको कम से कम छः से आठ घंटा के लिए भिगोना है। तो मैंने यहाँ पर अच्छी क्वालिटी के छोले लिए हुए हैं, ये देखिए बड़े-बड़े जो दाने वाले होते हैं, और इसको मैं सॉक कर दूंगा छः से आठ घंटे के लिए। इसको अच्छे से धुलाई करके और पानी डाल के ढक के रख देना है रात में, और सुबह बनाइए। ये देखिए कम से कम छः से आठ घंटे हो चुके हैं और ये हमारे छोले, अ, पानी पी के डबल हो गए हैं, यानी मोटे-मोटे हो गए हैं, ये फूल गए अच्छे से। अभी मैं इनको धुलाई करके अच्छे से ये प्रेशर कुकर में बॉयल होने के लिए रखूँगा। यहाँ मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है और छोले का डबल मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है। और छोले बनाने के लिए मैंने इस्तेमाल की है हरी मिर्च, लहसुन, अदरक, चार प्याज और पाँच छः टमाटर और एक खड़ा मसाला। खड़ा मसाले में है लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची। मैं खड़े मसाले को प्रेशर कुकर में डाल देता हूँ, जिसे चने के साथ में अच्छे से हमारे बॉयल हो जाएंगे। और जो खड़े मसाले का कस होता है, जो रस होता है, वो मसाले जो रस होता है वो हमारे छोले में उतर आएगा। एक चम्मच नमक डाल दिया मैंने, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। और डालने के बाद मैं प्रेशर कुकर को बंद कर दिया है और इसको मैं 20 से 25 मिनट पकने दूंगा। एक सीटी लगते ही इसको धीमी आंच पे पकने दें। जब तक हमारा छोले पक रहे हैं, जब तक मैं सब्जी कटिंग कर लेता हूँ। तो सबसे पहले मैं लहसुन को चॉप करूँगा बारीक बारीक। उसके बाद अदरक को काट लेता हूँ। अदरक को मैंने यहाँ फाइन चॉप कर लेता हूँ अच्छे से बारीक बारीक। और उसके बाद मैं हरी मिर्ची को काटूंगा बारीक बारीक।
हरी मिर्ची काटने के बाद मैं प्याज को चॉप करूँगा। यहाँ चार से पाँच जो हमारे पास प्याज हैं, उनको मैं बारीक बारीक काट लेता हूँ। और जो टमाटर हैं, उनको मैं मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगा। टमाटर की प्यूरी बना लूँगा, जिससे हमारा ग्रेवीदार अच्छा सा मसाला बन के तैयार होगा। तो टमाटर को मैंने पीस लिया है मिक्सी की जार में डाल के। ये देखिए हमारा टमाटर पिस चुका है। अच्छे से फाइन पेस्ट बना लेना अच्छे से। ये हमारी तैयारी हो गई है। हरी मिर्ची, लहसुन, अदरक, प्याज और टमाटर को मैंने पीस लिया है। अभी मैं एक कढ़ाई लूँगा और कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालूँगा। और जब तेल गर्म हो जाता है तो मैंने जीरा डाल दिया है। जीरा डालने के बाद में मैं लहसुन को डालूँगा, उसके बाद अदरक को डाल देता हूँ। हल्का सा सौटे करना है। इसके बाद मैं हरी मिर्ची डालूँगा। हरी मिर्ची डालने के बाद में जो मेरा बारीक कटा हुआ प्याज है उसको मैं इसमें ऐड कर दूँगा। तो यहाँ मैंने प्याज को पूरा ऐड कर दिया है, जो बारीक कटा हुआ था मेरा। प्याज को अच्छे से भूनना है, लाइट ब्राउन हो जाने तक। बहुत से लोग क्या होते हैं, थोड़ा सा प्याज पकता है और उसमें मसाला डाल देते हैं, जिससे छोले जो हमारे छोले में प्याज कच्चा कच्चा दिखता है तो इसको लाइट ब्राउन होने तक पकाना है प्याज को। देखिए तेल छोड़ना शुरू कर दिया है प्याज ने। अब मैं इसमें देगी मिर्च डाला है थोड़ा सा। थोड़ा सा गरम मसाला डाल दिया मैंने। अब थोड़े से मैं इसमें छोले मसाले डालूँगा। ये देखिए, छोला मसाला मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है। यहाँ मैंने हल्दी, धनिया, मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है। मैंने पहले जब छोले बॉयल हो रहे थे, मैं वहाँ पर मैंने ऐड कर दिया था। अब थोड़ा सा मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट और डाला इसमें।
अच्छे से भुन जाने के बाद में जो हमारा टमाटर पिसा हुआ था, उसको मैं इसमें ऐड कर दूँगा। मैंने पाँच से छः टमाटर लिए थे, देसी टमाटर जो खट्टे होते हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा इमली का रस भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन हमारे टमाटर ऑलरेडी खट्टे हैं तो यहाँ मैं इमली का रस नहीं डालूँगा इसमें। अब इस मसाले को आपको अच्छे से पकाना है, जब तक ये आपका तेल ना छोड़ दे, जब तक इसको पकाना है। थोड़ा सा मैं धनिया मसाले के साथ डाल दूँगा और थोड़ा सा धनिया मैं बाद में ऐड करूँगा जब हमारा छोला पक के तैयार हो जाएगा। उसके बाद मैं धनिया ऊपर से डालूँगा चॉप किया हुआ। ये देखिए हमारा तेल छोड़ना शुरू कर दिया है, एकदम मसाला हमारा पक चुका है। ऐसा मतलब कोई भी मसाला होता है जब वो पक जाता है तो तेल छोड़ना शुरू कर देता है, उसके बाद इसको इस्तेमाल करें। यहाँ हमारे छोले बॉयल हो चुके थे और जो खड़ा मसाला है उनको मैं निकाल लेता हूँ, क्योंकि अब इनका कोई मतलब नहीं है, इनको मैं फेंक दूँगा। और सिर्फ छोले छोले का जो ग्रेवी है, पानी जो है उसे नहीं फेंकना है, इसी मसाले साथ में ऐड करना है। अभी मैं इसी इसको जो चने छोले हैं थोड़ा सा मैश कर दूँगा इसी में ही, जिससे अच्छे से हमारा लटपटा मसाला बन के तैयार हो जाएगा। जो छोले हैं एकदम गाढ़ा गाढ़ा छोले बन के तैयार हो जाएगा। आप चाहें जो आलू मैशर होता है उससे मैश कर सकते हैं या आप करछी से भी मैश कर सकते हैं। तो मैंने करछी से इसको जो छोले थे दाने उनको मैश कर दिया थोड़ा सा। मुझे थोड़ा सा नमक कम लगा तो मैंने थोड़ा सा नमक और ऐड कर दिया है, क्योंकि जब बॉयल हो रहा था तब मैंने नमक ऐड किया था, थोड़ा सा मुझे कम लगा तो नमक मैंने थोड़ा सा और डाल दिया है। तो ये देखिए अभी हमारा गाढ़ा गाढ़ा छोला बन के तैयार हो चुका है। आपको 10 से 15 मिनट इसको अच्छे से बॉयल करना है, जिससे आपका ये छोला गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा। अब मैं इसको एक बर्तन में खाली कर लेता हूँ और मैंने हरा धनिया चॉप करके इसको ऊपर से और डालूँगा। तो ये मेरे छोले मस्त बन के तैयार हो चुके हैं। कम मसाले में बहुत अच्छा छोला बना है आपका। देखिए, चलिए अब भटूरे का आटा लगा लेते हैं। यहाँ मैंने मैदा लिया है और मैदे में बहुत से लोग सूजी ऐड करना चाहते हैं, आप चाहते हैं उसमें सूजी भी एक कटोरी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर सूजी ऐड नहीं किया है। सूजी से एकदम क्रेप्सी क्रेप्सी बनते हैं आपके। यहाँ मैंने मैदा, दही और थोड़ा सा मीठा सोडा का इस्तेमाल किया है।
मैंने थोड़ा सा मीठा सोडा डाल दिया, थोड़ा सा नमक। अब थोड़ा सा इसमें ऑयल का इस्तेमाल करूँगा। इसको आपको खस्ता नहीं करना है, डायरेक्ट पानी डाल के इसको अच्छे से गूंद लेना है। ये देखिए मैंने भटूरे के आटे को अच्छे से गूंद लेता हूँ। और इसको मैं तेल लगा के एक से दो घंटे के लिए छोड़ दूँगा, जिससे हमारे भटूरे एकदम मस्त फुले फुले बनेंगे बाद में। क्योंकि दही डाल दिया, थोड़ा सा मीठा सोडा डाल दिया है, इससे भटूरे आपके हंड्रेड परसेंट फूलेंगे। इसको मैं ढक के रख देता हूँ थोड़ा सा तेल लगा के, जिससे ऊपर से इसमें पपड़ी नहीं जमेगी। ये मेरा भटूरे का आटा लग चुका है। चलिए अभी चावल को बॉईल कर लेते हैं। तो मैंने चावल को पहले से भिगो के रखा हुआ था। अब मैं यहाँ चावल के लिए पानी चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। जब मेरा पानी बॉईल हो जाएगा तो चावल चावल भिगे हुए हैं, उनको अच्छे से धुलाई करने के बाद में मैं इसी पानी में डाल दूँगा। ये चावल को धुलाई कर दिया है, दो से तीन बार अच्छे से धुलाई करना है, जिससे चावल में जो स्टार्च होता है वो निकल जाना चाहिए अच्छे से। तो मेरा पानी बॉईल हो गया था और बॉईल होने के बाद में मैंने चावल को डाल दिया है। शुरुआत में थोड़ा सा हिलाना है, नहीं तो नीचे लगने के चांस रहते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल डालूँगा, जिससे खुले खुले हमारे चावल बन के तैयार होंगे। ज़्यादा नहीं, आपको एक एक या टू टीस्पून आप ऑयल डाल सकते हैं इसमें। ऑयल से आपका चावल चिपकेगा नहीं और खुला खुला चावल आपका बन के तैयार होगा। ये चावल हमारे पक रहे हैं। अभी मैं इसमें एक नींबू का रस डालूँगा, जिससे हमारे चावल और भी सफ़ेद अच्छे बन के तैयार होंगे। यहाँ मैंने नींबू को काट दिया है और काटने के बाद में इसका रस जो है डाल दिया है। नींबू के रस से क्या होता है, आपके चावल टूटे टूटते भी नहीं हैं और एक सफ़ेद कलर में आता है अच्छा सा। तो हमारा चावल एकदम पक चुका है ऐसा मतलब देखिए दिखने में लग रहा है कि चावल पक चुका है हमारा। ये देखिए हमारे चावल एकदम वाइट खुले खुले चावल बनकर तैयार हो गए हैं।
और अभी मैं भटूरे बनाता हूँ, कैसे फ्राई करना है आपको। भटूरे आप चाहे तो गोल बना सकते हैं या आप चाहें तो लंबा भी बना सकते हैं, जैसे नॉन बनता है वैसे, या लंबा लंबा आप इसको गोल पूरी तरह भी बना सकते हैं। तो यहाँ मैं लंबा भटूरा बना रहा हूँ। बहुत लोग बड़े बड़े भटूरे बनाते हैं, मैंने यहाँ पर छोटा भटूरा ट्राई किया बना के, और इसको मीडियम हीट में इसको फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा भटूरा अच्छे से फूल रहा है मस्त, जैसे बाज़ार में फूले फूले मिलते हैं वैसे ही आपको भटूरा फूला फूला मिल रहा है। ये देखिए हमारा भटूरा बन के तैयार हो चुका है, एकदम मस्त फूला फूला। और साथ में मैंने कचूमर सलाद का इस्तेमाल किया है। कचूमर सलाद आप चाहें तो बारीक बारीक या लंबा लंबा गाजर, खीरा, पत्ता गोभी, प्याज, टमाटर डाल के थोड़ा सा नींबू और नमक डाल के इसको खा सकते हैं। कचूमर सलाद ऐसे बनता है। तो ये हमारे भटूरे तैयार हो गए, राइस तैयार हो गया हमारा खुला खुला, कचूमर सलाद और छोले। कुछ कमी लग रही है तो मुझे ऐसा लग रहा है दही की कमी है, तो यहाँ मैं थोड़ा सा दही भी का इस्तेमाल करूँगा। आप चाहें तो कोई रायता भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर से प्लेन कर्ड का इस्तेमाल किया है। एकदम मस्त हमारे देखिए एकदम खुले खुले छोले और भटूरे मस्त बने हैं, एकदम कंप्लीट chhole bhature, राइस, कचूमर सलाद सब मेरा कंप्लीट है, है ना। सो फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन घंटी ज़रूर दबाएँ, जिससे आपको नए नए नोटिफिकेशन मिलते रहें। मैं जब भी आपको वीडियो नए नए डालूँ आपको टाइम टाइम से नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, तो आप देखते रहेंगे। तो छोले भटूरे गर्मा गर्म का आप आनंद लीजिए, ज़रूर आप बनाएं, कोशिश करें, अच्छा लगेगा आपको बनाने में ना। मई जून में बच्चों की छुट्टियां भी आ रही हैं, उसमें आप बना सकते हैं घर में बैठे बैठे। सो फ्रेंड, आज से बाज़ार से बंद, घर में बनाएं छोले भटूरे, आपको ज़रूर पसंद आएगा। Thank you for watching.